फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Tata Capital Pankh scholarship programme 2024-25 के बारे में। फ्रेंड, जैसा कि आप सभी को बता दूं कि अगर आप 11th में हैं, अगर आप 12th में हैं, अगर आप डिप्लोमा कर रहे हैं, अगर आप स्नातक कर रहे हैं, तो आपको मिलने वाले हैं बारह हज़ार रुपये इस scholarship के द्वारा। इस वीडियो में हम विस्तार से आपको बताएंगे कि कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा, इस scholarship का लाभ किनको मिलेगा तथा आप अप्लाई कहां से कर पाएंगे, यह scholarship मिलने का प्रोसेस क्या है। इन सारी बिंदु पर इस वीडियो के माध्यम से हम एक एक करके बात करने वाले हैं। बहुत सारे छात्र छात्राओं का यह सवाल होता है कि हम सरकारी scholarship का लाभ ले रहे हैं तो तो क्या इस scholarship के फॉर्म को हम भर सकते हैं। तो जी हाँ फ्रेंड, आप इस scholarship के फॉर्म को बिल्कुल भर सकते हैं। चलिए वीडियो में आगे बढ़ेंगे, उससे पहले आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को जरूर दबा दें ताकि आने वाली सभी scholarship से संबंधित अपडेट आप सभी को सही समय से मिल सके। फ्रेंड, यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है Tata Capital Pankh scholarship programme 2024-25। यहाँ पर देख सकते हैं क्लास में लिखा हुआ है eleventh, twelfth, under graduate, diploma, polytechnic student तथा यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको मिलने वाले हैं बारह हजार रुपये। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कि इसका आखिर उद्देश्य क्या है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कार्यक्रम के बारे में बताया गया है। Tata Capital Pankh scholarship 2024-25 समाज के आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के छात्र की उच्च शिक्षा का समर्थन करने के लिए टाटा कैपिटल लिमिटेड की एक पहल है। इस छात्रवृत्ति के तहत 11th और 12th में पढ़ने वाले सामान्य स्नातक यानी कि BA, BSc, BCom, diploma, polytechnic पाठ्यक्रम करने वाले छात्रों को उनके शैक्षणिक सपनों को पूरा करने के लिए उनके पाठ्यक्रम का 80% या दस हजार से लेकर के बारह हजार तक की राशि एक मुफ्त छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। फ्रेंड, आप सभी को बता दूं कि इसका उद्देश्य है योग्य एवं वंचित छात्रों को शैक्षणिक सहायता प्रदान करके समाज पर सकारात्मक प्रभाव डालना। या आखिर इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं इस छात्रवृत्ति कार्यक्रम के लिए चयन प्रक्रिया क्या है। तो इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Tata Capital Pankh scholarship programme 24-25 के लिए स्कॉलर्स का चयन उसकी शैक्षणिक योग्यता और वित्तीय पृष्ठभूमि के आधार पर किया जाएगा। इसमें एक बहुचरणीय प्रक्रिया शामिल है जिसका विवरण आप नीचे देख सकते हैं।
आवेदकों की प्रारंभिक सूची उनकी शैक्षणिक योग्यता और वित्तीय पृष्ठभूमि के आधार पर बनाई जाएगी। उसके बाद आपका दस्तावेज का सत्यापन होगा। उसके बाद दस्तावेज सत्यापन के बाद शॉर्ट लिस्टेड किए गए उम्मीदवारों का टेलीफोनिक साक्षात्कार होगा, यानी कि इंटरव्यू होगा। उसके बाद टाटा कैपिटल लिमिटेड द्वारा अंतिम पुष्टि की जाएगी और छात्र छात्राओं का जिनका भी चयन होगा उनके खाते में पैसा दिया जाएगा। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कक्षा 11th और 12th के छात्रों के लिए Tata Capital Pankh छात्रवृत्ति कार्यक्रम 2024-25, इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। उसके बाद हम स्नातक के बारे में जानेंगे। सबसे पहले विवरण देखे पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि इस scholarship का ऑनलाइन करने का जो अंतिम तिथि है 15 सितंबर 2024 तक रखी गई है। पात्रता क्या है तो यहाँ पर बताया गया है कि भारत में किसी मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान में कक्षा ग्यारहवीं एवं बारहवीं में अध्ययनरत छात्र आवेदन कर सकते हैं। यानी कि अगर आप भारत से हैं, किसी भी स्टेट से हैं, तो आपको इसका लाभ मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि आवेदक को पिछली कक्षा में कम से कम 60% अंक प्राप्त करने होंगे। उसके बाद आवेदक की सभी स्रोतों से वार्षिक पारिवारिक आय ढाई लाख रुपए से कम या उसके बराबर होनी चाहिए। फिर आप सभी जानते हैं कि ब्लॉक में एक डेढ़ लाख के आसपास आय सभी का बन जाता है, तो आप सभी बनवा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है केवल भारतीय नागरिकों के लिए खुला है, केवल भारत के नागरिक ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर फायदे में बताया गया है कि छात्र द्वारा भुगतान की गई पाठ्यक्रम फीस का 80% तक या दस हजार रुपये तक जो भी हो आपको दिया जाएगा। उसके बाद दस्तावेज की बात कर लें यानी कि डॉक्यूमेंट की, तो यहाँ पर देख सकते हैं फोटो पहचान पत्र जिसमें आधार कार्ड लगेगा, आवेदक का पासपोर्ट साइज फोटो, आय प्रमाण पत्र आपको यहाँ पर लगने वाला है। उसके बाद प्रवेश का प्रमाण जैसे कि स्कूल कॉलेज आईडी बोनाफाइड प्रमाण पत्र, वर्तमान शैक्षणिक वर्ष की फीस रसीद, छात्रवृत्ति आवेदक का बैंक खाता, रद्द चेकबुक या पासबुक प्रति कोई एक होना चाहिए, पिछली कक्षा की मार्कशीट या ग्रेड कार्ड। अगर आप विकलांग हैं तो विकलांगता प्रमाण पत्र एवं जाति प्रमाण पत्र यहाँ पर लगने वाला है। अब हम बात कर लेते हैं कि आखिर इसके लिए आप आवेदन कैसे करेंगे। तो फ्रेंड इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, जहां से आप सभी अप्लाई कर सकते हैं। अब हम आते हैं टेक्निक, डिप्लोमा तथा स्नातक के छात्र एवं छात्राओं के लिए। यहां पर देख सकते हैं विवरण देखे पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ भी बताया गया है कि 15 सितंबर 2024 तक इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि वे छात्र जो वर्तमान में भारत के मान्यता प्राप्त संस्थानों में स्नातक की डिग्री कार्यक्रम जैसे बीकॉम, बीएससी, बीए आदि या डिप्लोमा पॉलिटेक्निक पाठ्यक्रमों में नामांकित हैं, आवेदन कर सकते हैं। आवेदकों को पिछली कक्षा, सेमेस्टर, वर्ष में कम से कम 60% अंक प्राप्त होने चाहिए। आवेदक की सभी स्रोतों से वार्षिक पारिवारिक आय ढाई लाख रुपए से कम या उसके बराबर होना चाहिए तथा भारत के नागरिक होना चाहिए। इनको बारह हजार रुपये मिलने वाले हैं स्नातक वाले छात्र छात्राओं को। दस्तावेज की बात करें तो फोटो पहचान पत्र, आवेदक का पासपोर्ट आकार का फोटो, आय प्रमाण पत्र, प्रवेश प्रमाण पत्र, वर्तमान शैक्षणिक वर्ष की फीस रसीद, छात्रवृत्ति आवेदक का बैंक खाता का विवरण, पिछली कक्षा की मार्कशीट या ग्रेड कार्ड, अगर आप विकलांग हैं तो विकलांगता प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र। हम बात कर लेते हैं कि आखिर इसके लिए ऑनलाइन कैसे करेंगे। तो चलिए आप स्नातक वाले पर क्लिक करेंगे, जैसे कि यहाँ पर मैं क्लिक किया था, विवरण देखें। इस पर क्लिक करने के बाद ऊपर की ओर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है अभी अप्लाई करें, तो इस पर आप सभी क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पर अगर आप पहले से अपना अकाउंट बनाए हैं तो यहाँ पर मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल करके लॉगिन करना होगा। अगर नहीं बनाए हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है अभी तक पंजीकृत नहीं है तो खाता बनाए, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना अकाउंट बनाना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि नाम, उपनाम, ईमेल आईडी, उसके बाद गतिमान पासवर्ड, पासवर्ड की पुष्टि करें। इन सभी को फिलअप करने के बाद साइन अप करेंगे तो आपका जो है अकाउंट बन जाएगा। उसके बाद आपको यूजर आईडी पासवर्ड मिल जाएगा। उसके बाद आप अपना scholarship का फॉर्म भर पाएंगे। मुझे उम्मीद है कि आप सभी इन बातों को अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे। चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।